हलो एब्रेवन देखे इस वीडियो में हम evaluate करेंगे limit x 10 to 0 10 inverse x by x तो अगर यहाँ पर मैं x को 0 से approach करवाँ तो हमारी यह 0 by 0 form बन रही है 10 inverse 0 की क्या value होती है 0 हो के देखे हमें पता है कि limit अगर x 10 to 0 हो और हमारा function हो 10 x by x तो यह limit किसके equal होती है 1 की अगर यह मैंने करार रखा है इसका proof भी एक वीडियो में उस वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा अगर इसका proof आपको देखना है तो हम इसका use करेंगे यहां पर तो देखे जहां पर 10 inverse x है 10 inverse x इसको मैं यहां पर t let कर लेता हूँ अब ही मैं x की value निकाल लेता हूँ यहां से x equal क्या value है x की हमारी 10 t inverse है तो इस side में आएगा तो 10 हो जाएगा यह ओके और अगर देखे limit की बात करूँ मैं तो हमने यह put किया है तो well अगर हमारा x 0 को approach कर रहा है तो हमारा t किसको approach करेगा t b हमारा 0 को approach करेगा क्योंकि यहां पर 0 रखूँगा तो 10 0 की क्या value होती है 10 inverse 0 की 10 inverse 0 की 0 ही होती है value okay तो t b हमारा 0 को approach करेगा ओके देखे यह हम put कर देते है लिमिट t 10 to 0 ओके और हमारा 10 10 inverse को हमने क्या put किया है t ओके और यहां पर x है x की हमारी क्या value है 10 inverse 10 t okay 10 t okay अभी इस function को मैं ऐसे लिख देता हूँ यह जो t है यह इस t को मैं divide में ले आता हूँ okay तो limit t 10 to 0 ओके तो ऊपर बंद बचेगा हमारे पास यहां पर 10 t by इसको इसके divide में ले आता हूँ t को okay तो हमें पता है 10 t by t same इसके जैसा है यहां पर t है x किस गए तो यह equal किस के होगा one की इसे हम ऐसे लिख देते हैं देखे उपर तो हमारा one ही है तो उपर one है तो यह तो one ही रहेगा one upon limit इस पर apply कर लेते हैं t 10 to 0 n t by t okay अभी यह limit हमारी किस के equal होगी one की क्योंकि हमने यहां पर देखा था standard limit का case limit x 10 to 0 10 x by x यह किस के equal होता है one की और यहां पर divide में x किस गहें सिरुफ टी है तो यह भी divide में आ जाएगा okay one by one तो यह क्या होता है one okay तो यह limit किस एक equal है हमारी one की thank you guys अगर वेडियो अच्छे लगे हो तो प्लेज वेडियो को like और share ज़रू देजिए झाल